हेलो दोस्तों तो कैसे प्लेटो फामले आयोप सुपर हेट फिट अन परफेक्ट होगी है तो बहुत लोग ने मुझा कमेंट किया था कि वह जो बाइक आपने दिखाई थी जो बिल्कुल एक अनोखी पीस थी वह कौन सी वाइक थी एंड उसके बार में थोड़ा सौर बताने सामने खड़ी वही वाली लेकिन उससे पहले मैं जो मैंने इसका रिव्यू किया थी इतना अच्छे से क्लियरली हर एक चीज नहीं बताएथी बट आज के तैम में आपको हर एक चीज बताऊंगा क्या कैसे मोटिफिकेशन सुएं क्या क्या चीज़ लगाएं किसका कितना प आट तो चलो करते हैं वीडियो का स्वाइब से पहले चनल में सब्सक्राइब कर देणा वीडियुग अविपे नहीं तो लाइक करना बनता है चलो करते हैं वीडियो कि स्टांट तो भाई वीडियो को आप स्टार्ट करती है एक चीज मैं पूछूँगा आप लोग यह ससर बता नहीं कौन सी बाइक है देखो 350cc का एंजन है और यह इंजन डिजाइन सबको पता है ठीक है बट है कौन सी बाइक सई जबाब देने वाले को मिलेगा मेरा लाइक सिंपल इस स् सच बताओ तो यह है वाई हंटर 350 बट सच बताओ ना इसका जो लुक किया गया वह मैं काँगो ना साड़े 300cc में इसको एक कैफे रेसर बनने कोशिश की ऑल्लेटी कैफे रेसर जैसी दिखती थी बट अब इसे पूरी कर दिया गया एंड बहुत लोग बोलेंगे इसकी पी पूरी की पूरी अब इसके बारें बात करें ना पीछे लाइटिंग वाई इसकी बहुत जरूरत पड़ती है पीछे को यहार है आपको पपी ना देते तो यह रेड लाइट होना कंपल सरी मॉडिफिकेशन बंदे ने एटुज चीज ऐसा कि रोड लीकल रहे मतलब दिक्क अब आज तक किसी भी बाइक में ऐसी काफरेस और बाइक में यह चीज नहीं देखी बट आज जाके देखी एंड मतलब बताया थे मैं बट फिर से बता रहो है कि चीज एंड इसके वाद यहां पर स्टिकरिंग की गई इसमें जीटी स्पोर्ट स्पोर्ट लिखाया तो सच बताओ ना पूरी उसी की तरह लगती है तो इसमें बहुत सारे कलरिंग ऑप्शन यह सब किया बंदे ने मैट ब्लैक किया गया बाकि अगर किसी को जैपनीज आती तो बटा सकते क्या लिखा हुए जैपनीस लैंग्वेज में कोई चाइनीज मत बोलना जैपनीस लैंग्व लिए दिखें अच्छा देखने में अच्छा मैंने नंबर प्लेट भाई ने भी नाटा गया रखी हुए कि प्राइवेसी ना खतम हो भाई की एंड फ्रंट में लाइट की बात करें तो भाई यह आसानी से आपको चार हजार से लेके बारा हजार से पंद्रहार तक के रें किया हुए इसके बाद फेंडर की बात करें तो यहां पर कार्बन फाइबर फिनिश देने के लिए इसमें कोशिश की है बट यहां पर कुछ चीज़े लगी ती जो भी हटा दी गई है तो उसके थोड़े से रहे गए तो कोई उसमें दिक्कत नहीं कुछ ताम में आपको अ कि हम लोग ऐसा करवाएंगे भाई ने पूरा करवा रखा है ठीक है तो यह चीज़ इसमें लगी हुई है और यह अलग से यह रॉल इंफिल्ड के बारें पता होगा और यह लाइट की लग से बटन्स लगवाए हुए तो बागी दो चीज़ और बची है पहला यह विंगल जादर स्पीड में चलने वाली है नहीं कि अरो डैनामिक स्क्राइब लेकिन तब लुक्स अच्छे लगते हैं इससे हैं सबसे लास्ट यहां पर लगाया संप गार्ड लगवाया कि बाइचांस कोई अगर आप आप रोडिंग करने थोड़ा बहुत तो पत्थर अथर ना वरना जिससे आपका एंजन का संप होते ना इसमें डामेज हो सकते हैं बाकि लास्ट एंड नौट लीस्ट सबसे इंपॉर्टन चीज़ के बात करो ना यहां पर लगा हुआ ऑस्ट जरूरी है बहुत जरूरी है इसका साउंड काफी अच्छा है एंड साउंड मैं आपको के बात सुनाता हूं कैसी लगी वीडियो प्लीज कॉमेंट करके बताना है चुटी लास चीज और यहां पर ऑईल कैप लगा है उसमें भी कवर लगाया है ताकि इसमें हिट होने से कोई दिक्कत ना है कि पूरी मैटल की चीज़ दी हुई है वैसी दिक्कत नहीं आती भाई संदस्ट साउंड यह साउंड है मजा नहीं आरा ना हलकी से अपर अब तो भाई आपने हलके इसके पटागे सुने होंगा ना यह हलके पटागे देती है बट अगर हाई वेज में चल ले काफी गरम होगी एंड इसके बाद आप सड़न ली एक्सलेशन छोड़ते हैं ना त पटागे बहुत जबर्दस मारती है तो भाई कैसी लगी वीडियो है काफी घर्मी भी थी लेकिन आपके लिए हम लोगों ने किये कमेंट सेक्शन आते तो भाई वीडियो को प्लीज लाइक करना शेयर करना एंड सपोर्ट दिखाऊ तो वीडियो करते हैं खतम हां लास ची झाल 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 झाल